अभी भाई संपूर्ण देश के लिए बेहद हैरान करने वाली खबर, प्रदेश में हाई अलर्ट जारी। और बता दें, ईरान और इजरायल के बीच तनाव गहराता जा रहा है. दोनों देश अब आमने सामने हैं. ईरान के मिसाइल अटैक के बाद इजरायल ने जवाबी कार्रवाई की बात की है. इजरायली पीएम नेतन्याहू ने कहा है कि ईरान को इस हमले की कीमत चुकानी होगी. इसी बीच G7 देशों ने दोनों मुल्कों में तनाव कम करने के लिए एक आपातकाल बैठक बुलाई है. इसी दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि वह इजरायल का साथ दे रहे हैं, लेकिन अगर इजरायल ईरान के न्यूक्लियर साइट पर हमला करता है तो अमेरिका इसमें उसका साथ नहीं देगा. और बता दें, ईरान और इजरायल के बीच बढ़ते तनाव के दौरान लेबनान में हिज्बुल्लाह के खिलाफ इजरायल के हमले जारी है. गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक पिछले 24 घंटों में इजरायली हवाई हमले के कारण 99 लोगों की मौत हो गई है, वहीं एक सौ उनहत्तर लोग घायल हुए हैं. इजरायली सेना का कहना है कि उसने गाजा पट्टी में हमास सरकार के प्रमुख को मार गिराया है. गाजा में मरने वालों की संख्या 41 हजार के पार हो गई है. गाजा के मंत्रालय ने गुरुवार को एक बयान में बताया है कि आज की संख्या के साथ पिछले 7 अक्टूबर से अब तक मरने वालों की संख्या 41,788 हो गई है, जबकि 96,794 लोग जख्मी हो गए हैं. तो अभी भाई संपूर्ण देश के लिए बेहद हैरान करने वाली खबर, प्रदेश में हाई अलर्ट जारी.